हेलो, नमस्कार। मैं Alka Bhawsar alka ka zayaka में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ peanut mungfali की रेसिपी है। इसको हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं, लगभग वर्ष भर भी mungfali हमारी ख़राब नहीं होती है। और नवरात्रि में भी के लिए मैंने स्पेशल बनाई है। तो इसके लिए फलाहारी नमक का उपयोग किया मैंने। तो इसको मैंने एक किलो mungfali ली है और उसको मैंने लगभग 10-15 मिनट के लिए पानी में भिगो के रख दिया था, जिसे और अच्छे से मसल के इसको मैंने धो लिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें हमारी सारी मिट्टी निकल चुकी है और देख सकते हैं हमें पानी भी कितना साफ मतलब कलर काला निकला है और हमारी सारी मिट्टी इसमें निकल चुकी है। अब इसको मैंने अलग कर दिया है और इसको पानी को बाहर निकाल दिया है, ड्रेन आउट कर लिया। अब मैंने लगभग एक लीटर पानी लिया है। एक लीटर पानी के अंदर मैंने इसमें दो चम्मच सेंधा नमक का उपयोग किया है। आप सादा नमक भी उपयोग कर सकते हैं। मैं फलाहार के लिए, लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने सादा नमक का उपयोग नहीं किया है, फलाहारी सेंधा नमक का उपयोग किया है। आप अगर वर्ष भर के लिए स्टोर करें तो आप भले नॉर्मल नमक का उपयोग भी कर सकते हैं। नमक को घोल लिया है मैंने अच्छे से पानी में, ताकि हमारी जो mungfali है अब इसको हम डिप कर देते हैं। और डिप करने के बाद हम इसका कुकर का ढक्कन लगा करके लगभग एक सीटी ले लेंगे। अब मेरी एक सीटी हो चुकी थी, तो देख सकते हैं आप, अब ये मेरी mungfali ठंडी भी हो गई। इसको पानी में ही आप ठंडी होने दें और उसके बाद लगभग एक से डेढ़ घंटे तक आप पानी में डीप कर लें और लगे तो इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, ताकि हमारी सारी mungfali पानी में अच्छे से भीग जाए और इसमें नमक जो है वो पूरा अच्छे से तक अंदर तक चला जाए। अब ये mungfali को हम एक तरफ निकाल करके रख देते हैं, जैसे एक ड्रेन आउट कर लेते हैं। और इसको आप बहुत ही टेस्टी mungfali बनकर तैयार होती है ये। तो एक तरफ निकाल करके इसको रख देते हैं और पानी इसका नितर जाए, उसके बाद आप इसको धूप में सुखा दें या फिर आप इसको सेक कर, जैसे हम कढ़ाई में mungfali रेत में या सेकते हैं या सादे कढ़ाई में सेक करके इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर धूप में रहे अच्छी आपके पास, अब तो धूप अच्छी निकलने लग गई है, तो इसको आप धूप में सुखा लें और साल भर के लिए आप इसको। और जिन लोगों को एलर्जी रहती है उन लोगों के लिए भी mungfali को पानी में उबाल करके खाने से उनकी एलर्जी मतलब नहीं होती है mungfali से। तो ये देख सकते हैं आप, इतनी जूसी और इतनी अच्छी mungfali हो जाती है ये। बस इसका जो पानी है हमको वो जस्ट कर मतलब सुखाना है, तो इसको हमें धूप में अच्छे से दो से तीन दिन की अच्छी कड़क धूप में सुखा दें तो ये आपके साल भर टिक जाएगी mungfali। और ये देख सकते हैं दाने कितने अच्छे जूसी और इस तरह से हो गए। और आप इसको इस तरह से भी खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगती है mungfali। और मेरे यहाँ भी ये सब ऐसे ही पसंद करते हैं mungfali खाना। और ये गीली गीली ही ख़त्म हो जाती है। अगर स्टोर करना है आपको तो दस बारह किलो ला करके फिर इकट्ठी बना करके फिर उसको धूप में सुखा करके आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब thanks for watching, मिलते हैं इसी तरह की एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.